नमस्ते जी, कैसे हैं आप? दोस्तों, हम सब दिन रात खून पसीना एक करके पैसा कमाते हैं। एक एक पैसे का मूल्य हमें पता है। हमारे कई ज़रूरतें हैं, लेकिन वही पैसा टिकता नहीं, पानी की तरह बह जाता है तो बहुत दुख होता है। VastuShastra कहता है कि कुछ ऐसे चीज़ हैं जो घर में पड़े पड़े दरिद्रता खींच लाते हैं। इस वीडियो में वही जानेंगे। दोस्तों, जहां कबूतर या अन्य पंछी को हाथों से दाना खिलाना पुण्य माना गया है, वही कबूतर अगर घर में अपना घोंसला बना ले तो ये शुभ नहीं माना जाता। गौरतलब, ये वही घोंसला बनाते हैं जहां वे सुरक्षित महसूस करते हैं, लेकिन अपने घर या छत पर इसका घोंसला आपके जीवन में अस्थिरता और आर्थिक तंगी ला सकता है। सावधानी से इसके घोंसले को किसी अन्य सुरक्षित स्थल पर छोड़ दें। मधुमक्खियां बहुत मेहनती जीव होते हैं, अपनी पूरी जिंदगी उनका छत्ता बनाने में जुटा देते हैं। उनका डंक जैसे खतरनाक साबित हो सकता है, इसे मद्देनज़र रखते हुए मधुमक्खियों का छत घर में या आसपास से प्रोफेशनली हटवा दें। मकड़ी का जाल घर में दिखना आने वाले परेशानियों को इशारा करता है, इसलिए घर की पूरी तरफ से साफ सफाई का ध्यान रखना ज़रूरी है। मकड़ी की जाल रसोई घर में दिखने से फूड पॉइजनिंग का भी खतरा रहता है। makde ki jaal दर्शाता है कि वहाँ ऊर्जा का प्रसारण ठहरा हुआ है, इससे घर में आर्थिक परेशानियाँ हो सकती हैं। टूटे आईने में अपनी परछाई देखना या जानबूझ के आईने को तोड़ना बहुत अशुभ माना जाता है। घर में अगर कोई छोटा सा आईना भी टूट जाए तो उसे फौरन घर से बाहर फेंक दें। माना जाता है कि ये अनचाहे नकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करता है। चमगादड़ का घर में आना अशुभ माना गया है। यह प्राणी दिन में सोते हैं और रात को शमशान के पास मृत शरीर को खाते हैं और उनका खून चूसते हैं। वास्तु, ज्योतिष और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी इनका घर में आना अशुभ संकेत ही माना गया है। घर के दीवारों में दरारें पड़ना खतरनाक साबित हो सकता है। यह दरिद्रता का सूचक भी है। इन्हें जल्द से जल्द रिपेयर करना चाहिए। नल से पानी लीक होना बहुत अशुभ माना जाता है। इससे पैसे भी पानी की तरह ही बह जाता है। पानी का डिप डिप आवाज़ भी अशुभ माना जाता है। नल की रिपेयर जल्द से जल्द करवाना चाहिए। छत पे गंदगी जमा होना आपके ज़िंदगी में परेशानियां ला सकता है। घर का छत आपके सिर जितना महत्व रखता है। इसे साफ सुथरा रखने से घर में शुभता आती है। छत पर बेकार चीज़ें जमा करना बंद कर दें। जो सामान इस्तेमाल में ना हो उसे घर से बाहर ही कर दें।
खंडित फूलों को जिस तरह भगवान पर चढ़ाए नहीं जाते, भगवान पर चढ़ाए गए फूल अगले दिन को मुरझा जाते हैं, जिन्हें तुरंत हटा देना चाहिए। इसी तरह अगर आंगन में तुलसी मुरझा जाए तो उन्हें विदा करके नई घर लाना है।